नमस्कार दोस्तों, Competition Community elearning platform में आपका स्वागत है। इस छत्तीसगढ़ si स्पेशल क्लास में मैं अनिकेत कुमार देवांगन आज भारतीय अर्थव्यवस्था के कुछ और महत्वपूर्ण विषयों पर यहाँ पर चर्चा करने यहाँ पर जा रहा हूँ। तो आज की यहाँ पर विषय सूची कुछ इस प्रकार है। आज हम यहाँ पर चर्चा करेंगे आ, कुछ यहाँ पर सामाजिक समस्या के ऊपर में जो किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को यहाँ पर पीछे की ओर यहाँ पर ले जाती है, वो अर्थव्यवस्था उतनी अच्छी तरीके से यहाँ पर ग्रो नहीं कर पाता है। तो वो जो समस्या है वो हम लोग देखेंगे कुछ सामाजिक समस्या, जिसमें से एक पहली यहाँ पर समस्या है जो क्या है यहाँ पर गरीबी। तो गरीबी क्या है? गरीबी को सामान्य अर्थ में हम लोग यहाँ पर कैसे लेते हैं? गरीबी एक ऐसी सामाजिक समस्या है जिसमें कोई एक व्यक्ति या एक परिवार अपनी मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा कर पाने पे सक्षम नहीं होता। समाज में ऐसा वर्ग या व्यक्ति क्या कहलाता है यहाँ पर? गरीब कहलाता है। तो इस क्लास में हम लोग उन सारे महत्वपूर्ण एमसीक्यू के ऊपर में चर्चा करेंगे जो गरीबी और गरीबी से रिलेटेड है और जो सरकार की कुछ यहाँ पर प्रमुख योजनाएँ हैं जो इनसे संबंधित यहाँ पर है। तो आज की विषय सूची में हम सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि गरीबी मापने का यहाँ पर आधार क्या-क्या है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन के बारे में हम लोग यहाँ पर देखेंगे। फिर हम लोग देखेंगे कि गरीबी मापने के लिए यहाँ पर जो अलग-अलग समितियाँ योजना आयोग के माध्यम से यहाँ पर आई, वो समिति कैसे वर्क करती है, कैसे गरीबी रेखा को उसने यहाँ पर डिफाइन किया हुआ है। फिर गरीबी के प्रकार और वर्तमान आंकड़ों के ऊपर में जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उसके ऊपर में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। देखिए, इस एरिया से भी एक क्वेश्चन हमेशा यहाँ पर एक्सपेक्टेड रहता है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ पर गरीबी और गरीबी से संबंधित कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर में। तो पहला यहाँ पर क्वेश्चन है, पहला यहाँ पर क्वेश्चन की अगर जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन है कि भारत में गरीबी को परिभाषित किया जाता है। तो भारत में गरीबी को डिफाइन कैसे किया जाता है उसके बारे बारे में हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। तो देखो, पहला ऑप्शन क्या है, लोगों के जीवन स्तर से, दूसरा परिवार की आय से, कैलोरी प्राप्ति से, परिवार के सदस्यों की संख्या से। तो देखो, भारत में गरीबी को परिभाषित या गरीबी मापने का जो आधार है वो देखते हैं हम लोग क्या क्या है। 2011 तक केवल यहाँ पर गरीबी मापने का जो आधार था वो पोषण था, या न्यूट्रिशन के बेस पे ही हम लोग यहाँ पर गरीबी को क्या करते थे, डिफाइन करते थे। लेकिन वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं कि 2011 के बाद में पोषण के अलावा अन्य चीज़ों को भी गरीबी मापने का आधार के रूप में यहाँ पर शामिल किया गया। और हम देखते हैं कि उन चीज़ों पर जैसे जिसमें क्या है यहाँ पर बुनियादी संरचना हो गया, स्वास्थ्य हो गया, शिक्षा हो गया, ये सब भी यहाँ पर गरीबी मापने के लिए यहाँ पर आ, हम लोग आधार के रूप में यहाँ पर प्रयुक्त करने लगे। और इसमें ये देखने लगे जो दूसरा आधार जो अभी हम लोग वर्तमान में यहाँ पर फॉलो करते हैं वो है कि उन सभी चीज़ों पर एक व्यक्ति या एक परिवार के द्वारा किया गया मिनिमम यहाँ पर मासिक कंजम्पशन या उपभोग। तो वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, मिनिमम मंथली कंजम्पशन के आधार पर भी हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर इसको मापते हैं। तो इस प्रश्न के अनुसार भारत में गरीबी को परिभाषित किया जाता है, किससे किया जाता है यहाँ पर? कैलोरी प्राप्ति से किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन है, गरीबी रेखा निकालने के लिए कौन से तरीका उपयोग में यहाँ पर लाया जाता है? तो भारत में गरीबी रेखा निकालने के लिए हम लोग देखते हैं यहाँ पर चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं। पहला यहाँ पर दिया हुआ है प्रति व्यक्ति औसत आय, भोजन में कैलोरी की मात्रा, तीसरा H C R that is head counting ratio, तीसरा हम लोग, चौथा हम लोग यहाँ पर देखते हैं साक्षरता। चूँकि यहाँ पर गरीबी रेखा निर्धारण करने के तरीकों के बारे में यहाँ पर पूछा गया है कि इस रेखा का निर्धारण कैसे किया जाता है। देखो अगर मापने का आधार बोलता तो कैलोरी की मात्रा या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं minimum per month per capita consumption की हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर बोला है कि गरीबी निक-, रेखा निकालने के लिए या पॉवर्टी लाइन को यहाँ पर निकालने के लिए कौन से तरीका का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है, तो भारत में कौन से तरीका का प्रयोग करते हैं, हेड काउंटिंग रेशियो। ठीक है, तो ये हेड काउंटिंग रेशियो क्या बताता है या व्यक्ति गणना अनुपात ये बताता है कि ये उन व्यक्तियों की संख्या को शो करता है जो गरीबी रेखा से यहाँ पर नीचे अपना जीवन यापन यहाँ पर करते हैं। तो देखो हमारे यहाँ गरीबी रेखा निकालने के लिए कौन सा तरीका उपयोग में लाया जाता है, तो हेड काउंटिंग रेशियो। तो सही उत्तर क्या होगा, एच सी आर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, भारत में बेरोजगारी और गरीबी के अनुमान आधारित हैं। तो देखो जिसमें पहला ऑप्शन यहाँ पर क्या दिया है, यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं, यहाँ पर पॉवर्टी की यहाँ पर बात की जा रही है, तो परिवार के उपभोग व्यय के सर्वे पर, ठीक है। दूसरा यहाँ पर एनएसएसओ के परिवार के आय के सर्वे पर, तीसरा ऑप्शन है एनएसएसओ के परिवार के उपभोग व्यय के सर्वे पर। तो हम लोग अब अभी यहाँ पर बात किए कि गरीबी का अनुमान या बेरोजगारी का अनुमान हम लोग किस आधार पर लगा रख, लगाते हैं यहाँ पर उपभोग व्यय, दैट मीन्स मिनिमम कंजम्पशन के बेस पर। और ये एनएसएसओ या जिसको हम लोग क्या बात, अ, क्या बोलते हैं, नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ये वृहद स्तर पर इन सभी आंकड़ों को क्या करता है, यहाँ पर सैंपल क्या करता है, कलेक्ट करता है। तो ध्यान में रखना जो एनएसएसओ है भारत में बेरोजगारी और गरीबी के अनुमान जो यहाँ पर लगाती है, ठीक है, वो परिवार के मिनिमम कंजम्पशन या परिवार के उपभोग व्यय के सर्वे के आधार पर यहाँ पर लगाती है। तो ध्यान में रखना एक ये सर्वे यहाँ पर कंडक्ट करती है जिस पे हम क्या देख रहे हैं, कुछ यहाँ पर इनके पैमाने होते हैं और उस पैमाने के आधार पर ये, आ, गरीबी को और साथ ही साथ बेरोजगारी को ये क्या करती है यहाँ पर कैलकुलेट करती है या एस्टिमेशन यहाँ पर लगाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं।
चौथा यहाँ पर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन लॉरेंज कर्व के द्वारा यहाँ पर मापा जाता है? तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखते हैं, एक चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं, जिसमें पहला यहाँ पर ऑप्शन है अशिक्षा, दूसरा बेरोजगारी, तीसरा जनसंख्या वृद्धि, चौथा आय की विषमता। ये लॉरेंज कर्व की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो लॉरेंज कर्व ध्यान में रखना यहाँ पर आय में समानता या असमानता को प्रदर्शित करना, आय में समानता और असमानता को प्रदर्शित करने वाला क्या है, एक ग्राफ है। तो ये आय में समानता और असमानता को प्रदर्शित करने वाला क्या है, एक ग्राफ है, जो उस आधार पर यहाँ पर गरीबी की क्या करता है, यहाँ पर गणना करता है। मेनली हम लोग क्या देख रहे हैं, इंटरनेशनल पॉवर्टी, इसी प्रकार से हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर निकाल निकालते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि लॉरेंज वक्र है क्या। तो ये लॉरेंज वक्र की जब हम लोग बात करते हैं तो ध्यान में दीजिएगा यहाँ पर, अगर लॉरेंज वक्र की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो जैसे कि मैंने बोला कि ये आय में समानता और असमानता ज्ञात करने का एक यहाँ पर ग्राफ है, जिसमें हम लोग क्या देख रहे हैं, एक तरफ इस ग्राफ में जैसे हम लोग लेते हैं कुल जनसंख्या की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, टोटल पॉपुलेशन की हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर बात करते हैं। कुल यहाँ पर जनसंख्या या टोटल पॉपुलेशन की हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर बात कर रहे हैं, और एक तरफ हम लोग उनके द्वारा प्राप्त यहाँ पर इनकम की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। तो देखो ये पॉपुलेशन और इनकम के बीच में एक ग्राफ क्या किया जाएगा, खींचा जाएगा, और इस ग्राफ के माध्यम से यहाँ पर गरीबी को क्या किया जाएगा, यहाँ पर डिफाइन किया जाएगा कि कितने उस औसत रेखा के नीचे जितने यहाँ पर आएंगे, इस ग्राफ के माध्यम से जो औसत रेखा एक प्राप्त होगी, जो एक गरीबी रेखा प्राप्त होगी, उस रेखा से नीचे आने वाले क्या माने जाएंगे, यहाँ पर गरीब माने जाएंगे। तो ध्यान में रखना ये लॉरेंज वक्र किससे रिलेटेड है, लॉरेंज कर्व या लॉरेंज वक्र रिलेटेड है यहाँ पर आय में समानता, असमानता और गरीबी से रिलेटेड। तो जिसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि सपोज करो हम लोग क्या देख रहे हैं, ये डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर पॉपुलेशन यहाँ पर क्या है, ग्रुप है। जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं, सपोज करो दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, इनके द्वारा यहाँ पर प्राप्त यहाँ पर क्या है, ये अर्निंग है दस, बीस, तीस, चालीस, पचास और साठ। सपोज करो अगर जितने भी व्यक्ति जो हैं उनके सब की इनकम यहाँ पर क्या है, समान है। जैसे दस व्यक्ति ने मिलकर यहाँ पर दस रुपया कमाया तो ये कहाँ पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, इस पॉइंट पे। यदि बीस व्यक्ति ने मिलकर यहाँ पर अगेन हम लोग क्या देख रहे हैं, बीस रुपया कमाया, तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि सबकी इनकम यहाँ पर क्या है, समान। तो शुरुआत के दस लोगों ने दस रुपया कमाया, आगे के दस लोगों ने फिर दस रुपया कमाया, फिर आगे के दस लोगों ने यहाँ पर मिलकर कितना कमाया, दस। वैसे ही हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते जाएँ तो हम क्या देख रहे हैं, ये पॉइंट यहाँ पर एक दूसरे को यहाँ पर इंटरसेक्ट करते जाएँ। तो कहने का मतलब यदि समाज में या सोसाइटी में अगर सबकी इनकम यहाँ पर इक्वल है, दैट मीन्स ना ही कोई गरीब है ना ही कोई अमीर है, सब यहाँ पर क्या है, समान है। तो ये जो ग्राफ है वो कैसे बनेगी, अपने को एक सीधी रेखा में क्या होगी, यहाँ पर प्राप्त होगी। तो ये सीधी रेखा क्या बताती है कि समाज में पूर्ण रूप से यहाँ पर क्या है, समानता है और गरीबी जैसा कोई भी यहाँ पर नकारात्मक हम लोग को पहलू अर्थव्यवस्था के लिए हम लोग को यहाँ पर दिखाई नहीं देता है। ध्यान में रखिएगा, अगर ये ग्राफ जितनी यहाँ पर वक्रीय होगी, जितनी ग्राफ ये वक्रीय होगी, ये उतनी ही ज़्यादा असमानता को क्या करती जाएगी, प्रस्तुत करती जाएगी। जैसा कि हमने यहाँ पर क्या देखा कि 10 लोग मिलकर हम लोग क्या देख रहे हैं, अब इनकी इनकम यहाँ पर क्या है, पाँच रुपया या पाँच यहाँ पर यूनिट मान लो, बीस रुपया मतलब बीस लोगों के मिल के हम लोग क्या देख रहे हैं, ये बिल्कुल भी यहाँ पर आगे नहीं बढ़ा। ये धीरे धीरे हम लोग क्या देख रहे हैं, लोगों की इनकम यहाँ पर क्या है, कम है। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, अंतिम व्यक्ति ने यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर इनकम क्या किया है, गेन किया है। तो कहने का मतलब ये रेखा जितनी ज़्यादा यहाँ पर वक्रीय होगी वो उतनी ज़्यादा असमानता को क्या करेगी, प्रदर्शित करेगी। तो कहने का मतलब हम क्या देख रहे हैं कि लॉरेंज कर्व आय में समानता और असमानता को प्रदर्शित करने वाला क्या है, ग्राफ है। अगर ये 45 डिग्री या सीधी रेखा यहाँ पर अगर शो करती है तो समाज में पूर्ण रूप से समानता यहाँ पर क्या है, मौजूद है। दैट मीन्स कोई भी गरीबी समाज में व्याप्त नहीं है। लेकिन मैंने क्या बोला, अगर ये रेखा जितनी ज़्यादा वक्रीय होगी ये उतनी ही ज़्यादा इनइक्वालिटी को, इनकम इनइक्वालिटी को क्या करेगी, शो करेगी। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि शुरुआत में जो लोगों की इनकम है वो क्या थी, कम, लेकिन साठवें व्यक्ति की इनकम अचानक से क्या हो गई, बढ़ गई। दैट मीन साठवां व्यक्ति क्या है, दूसरों के मुकाबले यहाँ पर ज़्यादा इनकम यहाँ पर गेन कर रहा है और समाज में अमीरी और गरीबी को क्या दे रहे हैं यहाँ पर बढ़ावा। तो इस रेखा के माध्यम से हम लोग एक एवरेज स्केल यहाँ पर क्या करते हैं, तैयार करते हैं और उससे नीचे आने वाले व्यक्ति को क्या माना जाता है, गरीब माना जाता है। तो ध्यान में रखना, ये वक्र हम लोग क्या देख रहे हैं, 1912 में यहाँ पर अस्तित्व में लाया गया था, ठीक है। तो ध्यान में रखना, तो इस क्वेश्चन के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं, इसका उत्तर क्या होगा, निम्नलिखित में कौन लॉरेंज वक्र द्वारा मापा जाता है। तो क्या मापा जाता है, आय की विषमता का मापन लॉरेंज वक्र के द्वारा में यहाँ पर किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है निर्धनता का दुष्चक्र। निर्धनता का दुष्चक्र या जिसको हम लोग बोलते हैं विशियस सर्कल ऑफ पॉवर्टी, ठीक है, जिसे हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, कैरोडो गिनी ने यहाँ पर दिया था, सॉरी कैरोडो गिनी की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पर रेगना नक्से ने इसको यहाँ पर क्या किया था, इस थ्योरी को यहाँ पर दिया था। मैंने क्या बोला, रेगना नक्से ने इस थ्योरी को यहाँ पर दिया था। इसने क्या बोला यहाँ पर कि कोई देश गरीब है क्योंकि वो गरीब है, ठीक है। इसका एक स्टेटमेंट है क्या, कोई देश गरीब है क्योंकि वो गरीब है। देखो आ, सुनने में तो ये लाइन बहुत ही एक सिंपल सा लाइन यहाँ पर लग रहा है, एक जुमला लग रहा है कि कोई व्यक्ति गरीब है क्योंकि वो गरीब है, कोई देश गरीब है क्योंकि वो गरीब है, लेकिन इसके पीछे का अर्थ काफ़ी यहाँ पर ज़्यादा है। चलिए इस साइकिल को हम लोग यहाँ पर समझते हैं जो कि निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा से संबंधित है। कोई व्यक्ति गरीब है, क्यों गरीब है? क्योंकि उस व्यक्ति की इनकम या उस देश की इनकम क्या है, कम है। यदि अगर उसकी इनकम कम होगी तो हम लोग क्या देखेंगे, उनका बचत भी क्या होगा यहाँ पर कम होगा। दैट मीन्स सेविंग या उनकी बचत क्या होने वाली है यहाँ पर उनकी कम होने वाली है। तो देखो इनकम कम है तो उनकी सेविंग कम है, सेविंग अगर यदि किसी व्यक्ति की कम होगी तो उसका इन्वेस्टमेंट भी क्या होगा यहाँ पर, कम होगा। तो देख रहे हैं इनकम कम होने से उनकी सेविंग कम हुई, सेविंग कम है तो उनका इन्वेस्टमेंट क्या है यहाँ पर कम, और यदि अगर उसका इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कम है तो हम क्या देखेंगे, उसको प्रॉफिट भी क्या हो, होने वाला है यहाँ पर, कम होने वाला है। तो जब इन्वेस्टमेंट ही कम रहेगा तो प्रॉफिट भी क्या होगा यहाँ पर उसका, कम होगा। और जब प्रॉफिट कम होगा तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगेन उसकी इनकम हम लोग क्या देख रहे हैं कि जो उनको इनकम यहाँ पर गेन हुआ वो वापस से क्या हो जा रही है यहाँ पर, कम हो जा रही है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, गरीब, आ, गरीबी जो है वो इस ऐसे यहाँ पर साइकिल का यहाँ पर परिणाम है जिसमें एक व्यक्ति हमेशा यहाँ पर फंसा रहता है। यदि उसको इस चक्र से यहाँ पर बढ़ाना मतलब बाहर निकालना है तो हमको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट को क्या कर देना चाहिए, यहाँ पर आ, बढ़ा देना चाहिए। तो ये किसी देश के लिए भी एप्लीकेबल होता है। यहाँ पर कोई देश गरीब है क्योंकि वो गरीब है क्योंकि उसका इनकम कम है, अगर उसका इनकम कम है तो उसकी सेविंग भी क्या होगी उस देश की, कम होगी। यदि उनकी सेविंग कम है तो उनका इन्वेस्टमेंट भी क्या होगा, कम होगा। यदि उनका इन्वेस्टमेंट कम है तो प्रॉफिट भी क्या होगा, कम। और जब प्रॉफिट कम है तो हम लोग क्या देख रहे हैं, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या जीएनपी भी क्या होगा उनका, कम होगा, और अल्टीमेटली नेशनल इनकम भी उनका क्या होगा, कम होगा। तो हम क्या देख रहे हैं कि ये जो विशियस साइकिल या गरीबी का जो दुष्चक्र है या निर्धनता का दुष्चक्र है वो एक ऐसी आर्थिक परिस्थिति से रिलेटेड है जिसमें एक व्यक्ति इस दुष्चक्र में फंसकर हमेशा गरीब ही बना रहता है। यदि उसको उस दुष्चक्र से निकालना है तो अपने को इन्वेस्टमेंट क्या कर देना चाहिए, बढ़ा देना चाहिए। चलिए, तो इस अनुसार हम लोग क्या देखेंगे कि निर्धनता क्या का जो दुष्चक्र है उसकी अवधारणा किससे संबंधित है, तो कार्ल मार्क्स है क्या, नहीं। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं, नक्श से। तो किसने यहाँ पर ये थ्योरी दिया था, रेगना नक्से ने दिया था। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में निम्नलिखित में कौन भारत में गरीबी रेखा का यहाँ पर निर्धारण करता है? तो देखिए चार यहाँ पर ऑप्शन है। पहला केंद्रीय मंत्रिमंडल होंगे क्या, नहीं। दूसरा लोकसभा, तीसरा राज्यसभा, चौथा यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर योजना आयोग। चौथा हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, योजना आयोग। तो हम लोग क्या देखते हैं कि निम्नांक निम्नांकित में से कौन भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि भारत में अलग-अलग समितियों के माध्यम से योजना आयोग के अंतर्गत यह हम लोग क्या देख रहे हैं, भारत जो है वो प्लानिंग या योजनागत तरीके से विकास का रास्ता भारत ने क्या किया था, अपनाया था। तो हम देखते हैं यहाँ पर कि भारत में योजना आयोग को ये कार्य मिला था कि भारत में ऐसी योजना बनाई जाए जो सामाजिक आर्थिक समस्या को यहाँ पर दूर कर सके। तो योजना आयोग के अंतर्गत में यहाँ पर समय-समय अलग-अलग यहाँ पर समितियों के माध्यम से गरीबी को या गरीबों को पहचानने का यहाँ पर काम किया गया, क्योंकि ये समस्याएँ समाज से तभी ख़त्म होगी जब उनको यहाँ पर पहचाना जा सके, और जब तक उनकी पहचान नहीं होगी तब तक हम लोग कोई भी योजनाएँ यहाँ पर ला नहीं सकते जो उनकी उस समस्या से उनको यहाँ पर निजात दिलाए। तो हम क्या देखते हैं कि भारत में समय-समय पर योजना आयोग ने अलग-अलग कमेटियों के माध्यम से यहाँ पर ध्यान में रखना, गरीबों और गरीबी की पहचान करने के लिए अलग-अलग समितियों का क्या किया था, उन्होंने गठन किया था। तो जो वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं, योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया है, उसके जगह नीति आयोग है और ये रेखा का निर्धारण करने का काम अब कौन करती है, यहाँ पर नीति आयोग करती है। तो चलिए अगेन फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक या बात करते हैं हम लोग बहुआयामी निर्धनता सूचकांक में सम्मिलित होता है। ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक कहने का मतलब ये क्या है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, वही बहुआयामी गरीबी सूचकांक या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर multi dimensional dimensional poverty index की जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक में सम्मिलित होता है। तो हम लोग क्या देखते हैं, स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर, बिल्कुल ये तीनों को यहाँ पर शामिल किया जाता है। जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं कि भारत में नीति आयोग ने, ठीक है, नीति आयोग ने first time multi dimensional poverty index यहाँ पर क्या किया था, जारी किया था। और उसमें हम लोग क्या देख रहे हैं कि थ्री डायमेंशन को यहाँ पर इस्तेमाल किया था, किसको शो करने के लिए, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को शो करने के लिए। तो ध्यान में रखना उसके अंतर्गत में क्या-क्या शामिल है। एक तो हम लोग क्या देख रहे हैं, स्वास्थ्य, दूसरा शिक्षा, तीसरा जीवन स्तर। तो हम क्या देखेंगे कि तीनों ऑप्शन क्या है अपना यहाँ पर सही है। तो ध्यान में रखना मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये तीन ही डायमेंशन की हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पर बात करेंगे। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं। भारत में गरीबी रेखा से नीचे रहने वालों का प्रतिशत है। तो जैसे कि मैंने क्या बोला कि योजना आयोग ने समय-समय पर अलग-अलग समितियों का क्या किया है, निर्धारण किया है। जो भारत में गरीबों और गरीबों का प्रतिशत या उनकी पहचान से संबंधित कुछ यहाँ पर थ्योरियाँ उन्होंने यहाँ पर दी हुई है, जिसमें हम लोग अगर सीक्वेंस से हम लोग यहाँ पर जाते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं कि थर्ड फाइव ईयर प्लान में 1962 में एक यहाँ पर टास्क फोर्स का गठन किया था, उसने यहाँ पर गरीबों को पहचानने के लिए कुछ अपनी थ्योरी दी। दूसरा हम लोग क्या देखते हैं कि वाई के अलग जी यहाँ पर आए, जिन्होंने यहाँ पर कैलोरी के आधार पर यहाँ पर गरीबी को क्या किया, परिभाषित किया। तीसरा अगर हम लोग यहाँ पर आ, बात करते हैं तो लकड़ वाला कमेटी यहाँ पर बनाया गया। लकड़ वाला कमेटी ने भी यहाँ पर कुछ गरीबी को हम लोग क्या देख रहे हैं कि शहरी एरिया एरिया में हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पर कि शहरी श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को आधार माना। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, ग्रामीण एरिया में कृषि श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक को इसने क्या माना, यहाँ पर आधार माना। और उस आधार पर हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर गरीबी रेखा का इन्होंने क्या किया था, यहाँ पर निर्धारण किया था। चौथा अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, तो चौथा ध्यान में रखना सुरेश तेंदुलकर समिति यहाँ पर आया। और वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं, इसी समिति ने यहाँ पर जो अपना रिकमेंडेशन दिया था, गरीबी मापने का आधार दिया था, उसी आधार पे हम लोग यहाँ पर गरीबी को क्या करते हैं, हम लोग यहाँ पर मापते हैं। तो देखो अलग-अलग समय में, और देखो सुरेश तेंदुलकर कमेटी के रिपोर्ट को यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए एक और कमेटी यहाँ पर गठित की गई थी, जिसको हम लोग बोलते हैं रंगा राजन कमेटी। लेकिन मैंने क्या बोला यहाँ पर, कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन को यहाँ पर लेकर हम गरीबी और गरीबी रेखा का निर्धारण करते हैं, सुरेश तेंदुलकर। तो सुरेश तेंदुलकर कमेटी की यहाँ पर बात की गई है इनडायरेक्टली। तो भारत में गरीबी रेखा से नीचे रहने वालों का प्रतिशत, तो सुरेश तेंदुलकर की जी के अनुसार हम लोग क्या देखते हैं कि गरीबी का प्रतिशत भारत में जो था वो 21.9% था। तो लगभग क्या देखेंगे हम लोग, 22% के लगभग भारत में इस कमेटी के रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग हम लोग क्या देख रहे हैं, 22% लोग के लगभग यहाँ पर क्या है, भारत में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन अपना करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फिर यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का इथोपिया कहा जाता है? तो हम क्या देखते हैं कि कुपोषण की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, तो मध्य प्रदेश कुपोषण के मामले में काफ़ी यहाँ पर आगे था एक समय। तो उस समय हम लोग क्या देख रहे हैं कि कुपोषण के कारण वहाँ पर बाल मृत्यु दर में काफ़ी ज़्यादा क्या आई थी, यहाँ पर वृद्धि हुई थी। इसी के कारण मध्य प्रदेश को भारत का इथोपिया बोलते हैं। और इथोपिया क्या है, एक अफ्रीकन कंट्री है जहाँ पर भुखमरी और कुपोषण बहुत ही ज़्यादा एक गंभीर समस्या है, ठीक है। तो चूंकि भारत में हम लोगों को ये चीज़ मध्य प्रदेश में देखने के लिए मिली थी, इसी के कारण मध्य प्रदेश को भारत का क्या कहा गया था, इथोपिया कहा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बात किया गया है कि गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में यहाँ पर दिया गया था। तो अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर पूछा गया है कि गरीबी उन्मूलन का नारा की यहाँ पर बात की है। तो देखो अगर ये नारा शब्द का यहाँ पर कौन से शब्द का प्रयोग किया गया है, अगर नारा, तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि गरीबी उन्मूलन का जो नारा है, जब ये इंदिरा गांधी जी के समय की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो जब ये नारा उनके द्वारा एक भीड़ को संबोधित करते हुए यहाँ पर दिया गया था, उस समय यहाँ पर चौथी पंचवर्षीय योजना यहाँ पर चल रही थी। लेकिन गरीबी उन्मूलन से संबंधित अगर यहाँ पर बात किसी पंचवर्षीय योजना में की गई है, तो उन्मूलन जब यहाँ पर शब्द यहाँ पर पूछा जाएगा तो वो पांचवी पंचवर्षीय योजना में आपको अपना उत्तर यहाँ पर लेना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन के अनुसार हम क्या देख रहे हैं कि गरीबी उन्मूलन का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया, तो चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में गरीबी उन्मूलन का नारा दिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में नगरीय क्षेत्र में बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए निम्नलिखित में कौन सी समिति गठित की गई थी? तो अगर बीपीएल परिवार की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, बिलो पावर्टी लाइन परिवारों की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, तो उनकी पहचान के लिए हाशिम समिति का यहाँ पर गठन किया गया था। तो ध्यान रखिएगा, बीपीएल परिवार या जिसको हम लोग बोल रहे हैं बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है, वो कौन सी समिति ने उनके यहाँ पर गठित किया गया था पहचान के लिए, तो हाशिम समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, सार्वजनिक वितरण प्रणाली का यहाँ पर क्या लक्ष्य है? तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली की अगर हम लोग बात करते हैं या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली भाई समाज में ऐसे वर्ग के लोगों के लिए यहाँ पर लाई गई थी जिनके पास में यहाँ पर खाने के लिए दो वक्त का अनाज यहाँ पर नहीं था, जो गंभीर यहाँ पर गरीबी जैसी समस्याएँ या बेरोजगारी जैसी समस्या से यहाँ पर जूझ रहे थे। और चूँकि हम लोग भारत में हम लोग क्या देखते हैं कि भारत में 200 साल तक अंग्रेज़ यहाँ पर हम आ, हमारे ऊपर में राज करके गए थे, हमारे यहाँ संसाधनों की हम क्या देख रहे हैं कमी हो चुकी थी, मतलब कृषि की आ, जो व्यवस्था थी उसको भी उन्होंने यहाँ पर चोट पहुँचाया था, उद्योगों को भी उसने यहाँ पर चोट पहुँचाया था। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि कृषि क्षेत्र में उतना ज़्यादा यहाँ पर विकास नहीं हुआ था। तो आज़ादी के बाद में से ही यहाँ पर 1947 में ही हमने क्या देखा यहाँ पर कि गवर्नमेंट के द्वारा इस क्षेत्र में यहाँ पर प्रयास किया जाने लगा। तो हम लोग क्या देखते हैं कि आज भी जो है ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के माध्यम से गरीब वर्ग के जो लोग हैं, इवन दो हम लोग क्या देखते हैं कि जो मध्यम वर्गीय परिवार के जो लोग भी हैं उनको भी सरकार ये वादा करती है कि सरकार उनको इस वितरण प्रणाली के तहत हम लोग क्या देख रहे हैं या सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत उनको कम से कम भोजन यहाँ पर प्रदान करेगी, वो भी उचित मूल्य पर। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की अगर हम लोग बात करते हैं तो मेनली यहाँ पर गरीबों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराना इनका क्या था, लक्ष्य था। हम लोग क्या देखते हैं कि 1947 से ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हम लोग का क्या हो चुका था, स्टार्ट हो चुका था। वहीं हम लोग क्या देख रहे हैं 1965 66 में हम लोग क्या देख रहे हैं, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की भी यहाँ पर स्थापना हो गई थी। वही हम लोग क्या देख रहे हैं 1997 की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को भी यहाँ पर लागू किया गया था। तो ध्यान में रखना, सार्वजनिक वितरण प्रणाली का यहाँ पर अगर बात करते हैं तो गरीबों को खाद्य सुरक्षा प्रदान करना इसका यहाँ पर क्या था, लक्ष्य था, उद्देश्य था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आप लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि शहरी क्षेत्र में गरीबी रेखा से निम्नलिखित से औसतन कम कैलोरी प्रतिदिन प्रति व्यक्ति का मानक भारतीय आय, योजना आयोग द्वारा निर्धारित किया गया है। तो शहरी क्षेत्र में गरीबी रेखा की अगर जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो जैसा कि मैंने यहाँ पर आप लोग को बताया था कि सबसे पहले यहाँ पर गरीबी रेखा निर्धारण करने के लिए ये काम कौन करती है भाई? योजना आयोग या प्लानिंग कमीशन, वर्तमान में हम लोग क्या देखें, नीति आयोग। तो मैंने क्या बोला था कि थर्ड फाइव ईयर प्लान में एक टास्क फोर्स 1962 में गठित किया गया था, उसने कुछ अपना यहाँ पर भाई एक रेखा यहाँ पर आ, बताया था। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक वाई के अलग कमेटी क्या की गई थी, गठित की गई थी। किस लिए गठित की गई थी? गरीबों के पहचानने के लिए या गरीबी रेखा का निर्धारण करने के लिए। इस वाई के अलग कमेटी ने 1958 के I M R C, I M R C that is Indian Medical Research Council, Indian Medical Research Council के एक रिपोर्ट का यहाँ पर सहारा लिया और बोला कि अगर कोई ग्रामीण इलाके पे यहाँ पर निवास करता है, अगर किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, रूरल एरिया या ग्रामीण इलाकों की हम लोग बात करते हैं, तो 2400 कैलोरी की आवश्यकता होती है वहाँ के लोगों को। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर अर्बन या शहरी इलाकों की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो 2100 कैलोरी प्रतिदिन की उनको यहाँ पर क्या होती है, आवश्यकता होती है। चूँकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि ग्रामीण इलाके या रूरल एरिया में मैनुअल वर्क क्या होता है यहाँ पर ज़्यादा होता है, शारीरिक श्रम क्या होता है वहाँ पर ज़्यादा होता है। इसके कारण ग्रामीण परिवेश में जो वहाँ पर कृषि या ग्रामीण इलाकों में जो काम करने वाले मजदूर रहते हैं उनको यहाँ पर भोजन की ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो यदि वाई के अलग के अनुसार यहाँ पर यदि कोई व्यक्ति अगर शहरों से बिलोंग कर रहा है तो 2100 कैलोरी, अगर ग्राम गांवों से बिलोंग कर रहा है तो 2400 कैलोरी से अगर कम कोई यहाँ पर कंज्यूम करता है तो वो व्यक्ति क्या माना जाएगा, गरीब माना जाएगा। तो ध्यान में रखना, शहरी क्षेत्र में क्या देख रहे हैं हम लोग, कितना सौ, कितना सौ कैलोरी, 2100 कैलोरी। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, ग्रामीण एरिया में कितना, 2400 कैलोरी। तो ये कौन से कमेटी के अनुसार है यहाँ पर, वाई के अलग कमेटी। तो चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में गरीबी के अनुमान हेतु निम्नलिखित में से, भारत में गरीबी के अनुमान हेतु निम्नलिखित में कौन से विधियों का प्रयोग किया जा रहा है? तो हम लोग क्या देखते हैं कि कौन से विधियों का यहाँ पर भारत में गरीबी के अनुमान हेतु यहाँ पर प्रयोग किया जा रहा है। तो मैंने यहाँ पर पहले ही बता दिया था कि सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, हेड काउंटिंग रेशियो मेथड हम लोग देखे, ठीक है। दूसरा हम लोग क्या देखे, आधार में हम लोग क्या देखे, कैलोरी ग्रहण के आधार पर भी हमने गरीबों को क्या किया था यहाँ पर मापा था। दूसरा तीसरा हम लोग क्या देखे थे कि पारिवारिक उपभोग व्यय के आधार पर भी हमने यहाँ पर गरीबी को क्या किया था यहाँ पर डिफाइन किया हुआ था, ठीक है। लेकिन प्रति व्यक्ति आय के आधार पर हमने यहाँ पर गरीबी को यहाँ पर कभी नहीं यहाँ पर मापा है। तो ध्यान में रखना, गरीबी के अनुमान है तो निम्नलिखित में कौन से विधियों का प्रयोग किया जा रहा है? तो कहीं ना कहीं हम लोग क्या देख रहे हैं, कैलोरी ग्रहण और परिवार के उपभोग व्यय के आधार पर हेड काउंटिंग विधि का हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस प्रश्न के अनुसार, इस ऑप्शन के अनुसार इसका उत्तर होगा एक, दो और तीन। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुरेश तेंदुलकर समिति ने गरीबी रेखा की सीमा निर्धारित की। तो मैंने यहाँ पर क्या बताया कि सुरेश तेंदुलकर समिति को ही सरकार अभी तक यहाँ पर मानते हुए आ रही थी। तो इसने यहाँ पर मैंने क्या बोला कि minimum per month per person consumption का जो यहाँ पर मूल्य निकलेगा, मतलब प्रति व्यक्ति प्रति माह उपभोग। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि सुरेश तेंदुलकर जी ने बोला कि अगर कोई व्यक्ति जो शहरी इलाकों में रहता है उसको अपनी बेसिक इम्यूनिटीज़ पूरा करने के लिए या कुछ मूलभूत आवश्यकता पूरा करने के लिए एक माह में प्रत्येक व्यक्ति को अपने पीछे कुछ एक निर्धारित राशि यहाँ पर खर्च करनी पड़ती है। अगर वो उस निर्धारित राशि को खर्च नहीं करता है या उससे नीचे खर्च करता है तो उस व्यक्ति को क्या माना जाएगा, गरीब माना जाएगा। तो, तो सुरेश तेंदुलकर समिति ने यहाँ पर आ, कैसे यहाँ पर गरीबी रेखा को डिफाइन किया था, minimum per month per capita या पर पर्सन कंजम्पशन की यहाँ पर बात की थी। तो देखो पहला ऑप्शन यहाँ पर है शहरी क्षेत्रों में हज़ार तथा ग्रामीण इलाकों में आठ सौ सोलह रुपये प्रति व्यक्ति प्रति माह उपभोग मूल्य के आधार पर। तो हाँ बिल्कुल सही, हम लोग क्या देख रहे हैं कि शहरी क्षेत्रों में हज़ार रुपया और ग्रामीण इलाकों में हम लोग क्या देख रहे हैं आठ सौ सोलह रुपया। चूँकि शहरी इलाकों में हम लोग क्या देख रहे हैं कि कंज्यूमर प्राइस है या हम लोग क्या देख रहे हैं वस्तुओं का जो मूल्य है वो कुछ क्या होता है, अधिक होता है। तो सुरेश तेंदुलकर जी के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं कि शहरी इलाकों में हज़ार रुपया और ग्रामीण इलाकों में आठ सौ सोलह रुपया प्रति व्यक्ति प्रति माह से अगर कोई कम अपने ऊपर में यहाँ पर खर्च करता है तो वो व्यक्ति क्या माना जाता है, गरीब माना जाता है। तो हम क्या देख रहे हैं, सुरेश तेंदुलकर कमिटी ने या समिति ने गरीबी रेखा की सीमा निर्धारित की। ऑप्शन ए सही होगा, शहरी क्षेत्रों में हज़ार रुपया तथा ग्रामीण इलाकों में आठ सौ सोलह रुपया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। चलो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर कि नीति आयोग के बहुआयामी गरीबी गुणांक में क्या सही नहीं है। तो जैसे कि मैंने क्या बोला यहाँ पर कि नीति आयोग अभी मल्टी मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स सितंबर 2021 में क्या किया है यहाँ पर जारी किया है। तो नीति आयोग का जो यहाँ पर मल्टी डायमेंशनल पावर्टी यहाँ पर इंडेक्स है, उससे क्या यहाँ पर रिलेटेड नहीं है या क्या चीज़ उसमें यहाँ पर सही नहीं है। तो एक तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि वैश्विक बहुआयामी गरीबी गुणांक या global multi dimensional poverty index के अनुसार 109 देशों में भारत की रैंकिंग छियासठवीं है। तो देखो एक गंभीर स्थिति को बता रहा है, लेकिन ये जो स्थिति है वो क्या है हमारे लिए सही है, आ, स्थिति नहीं, ये जो अपना यहाँ पर आंकड़े हैं वो भारत से संबंधित यहाँ पर सही है। तो ध्यान में रखना, ये करंट का यहाँ पर क्वेश्चन है जो कि पूछा जा सकता है, एक्सपेक्टेड है आने वाले आगामी परीक्षा के लिए। दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं, ये ऑलरेडी हमने यहाँ पर पिछले क्वेश्चन में यहाँ पर पिछले प्रश्नों में यहाँ पर देखा है कि स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर इसके तीन समान रूप से भारित क्या है यहाँ पर आयाम है। तो बिल्कुल हम क्या देख रहे हैं, कुछ यहाँ पर आयाम है, कुछ डायमेंशन है, जिसके आधार पर मल्टी डायमेंशनल इंडेक्स को यहाँ पर क्या किया जाता है, काउंट किया जाता है, एस्टिमेट किया जाता है। देखो तीसरा यहाँ पर ऑप्शन क्या बोल रहा है, इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गरीब राज्य यहाँ पर छत्तीसगढ़ है। तो तीसरा हम लोग देखते हैं कि अगर गरीब की गरीबी की हम लोग यहाँ पर बात करें तो क्या छत्तीसगढ़ आ, सबसे पहला वो राज्य है जहाँ पे गरीबी यहाँ पर सबसे ज़्यादा है। तो ये क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, ये आंसर क्या है, गलत है। क्योंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि वर्तमान आंकड़ों के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं कि बिहार, बिहार की 50% से ज़्यादा जनसंख्या वर्तमान में गरीबी और कुपोषण से ग्रस्त है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गरीब राज्य छत्तीसगढ़ ना होकर कौन है, बिहार है। तो क्या सही नहीं है पूछा, तो क्या सही नहीं है, तीसरा यहाँ पर सही नहीं है। चौथा यहाँ पर बोलता है, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यह रिपोर्ट राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 4 पर आधारित है। देखिए ध्यान में रखिएगा, हम लोग क्या देख रहे हैं, सर्वेक्षण 5 भी यहाँ पर जारी हो चुके हैं, लेकिन ये जो आ, सर्वे किया गया था, सर्वेक्षण किया गया था, ये इंडेक्स जो जारी किया था वो एन आ, मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, ये सर्वेक्षण 4 पे क्या था यहाँ पर बेस था। तो ध्यान में रखना। तीसरा पॉइंट क्या है, इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक गरीब राज्य बिहार है, ना कि छत्तीसगढ़। वही अगर अगर कुपोषण की भी बात करते हैं तो इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक कुपोषित अगर कोई यहाँ पर राज्य है जहाँ पे कुपोषण की दर सबसे ज़्यादा है, वो भी कौन है, अपना बिहार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो आज के क्लास में हम लोग यहाँ पर गरीबी से रिलेटेड फैक्ट फिगर हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि गरीबी को मापने का आधार क्या है, भारत भारत में वर्तमान में गरीबी की स्थिति क्या है, कौन सा राज्य ऐसा है जो सर्वाधिक गरीब है, कहाँ कुपोषण की दर सबसे यहाँ पर ज़्यादा है, और भारत में गरीबी मापने के लिए कौन-कौन सी कमेटी कब कब यहाँ पर गठित की गई। वर्तमान हम लोग यहाँ पर आंकड़ों की भी हमने यहाँ पर बात किया, जो गरीबी या गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए यहाँ पर क्या है, महत्वपूर्ण है। तो आशा करता हूँ ये गरीबी रिलेटेड यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन हैं आपको समझ में आए होंगे। आगे के लिए आ, आप Competition Community चैनल से जुड़े रहिएगा। बहुत ही जल्दी हम लोग अर्थव्यवस्था का तीसरा पार्ट भी लेकर आते हैं। धन्यवाद।